मनुष्य का पूरा जीवन क्रिया और प्रतिक्रिया में ही बीतता है। प्रकृति का नियम ही है, जिसकी क्रिया होती है उसकी प्रतिक्रिया भी होती है। परंतु हमें ऐसा नहीं करना है। यदि कोई तीव्र स्वर में हमसे कुछ बात करता है, गुस्से में बात करता है, गालियाँ दे रहा है, तब मैं उसकी उसी समय प्रतिक्रिया नहीं देती। हमें उस उस क्षण रुक जाना है, उसकी तैयारी करनी है कि हमें क्या जवाब देना है, न कि आवेश में आकर उसका तुरंत जवाब दे दें। कोई कुछ भी कहता है तो उसे ध्यान से सुने, सब्र करें, अपने आप को रोकें कि हमें क्या जवाब देना है। अगर आवश्यक नहीं है तो उसका जवाब न दें, अगर आवश्यक है तो ओशो कहते हैं कि चौबीस घंटे बाद उसका जवाब दें। उसको अगर व्यक्ति क्रोध में आ रहा है तो उसको कहें कि मैं अभी इस पर विचार कर रहा हूँ और अगले दिन इस पर बात करेंगे। तब तक वह समस्या ही हल हो जाती है। मनुष्य प्रतिक्रिया में ही जीता है। कोई कुछ कह दे तुरंत उसका जवाब दे देता है। फिर वह बाद में सोचता है कि पछताता है कि मेरे को ऐसा जवाब आवेश में आकर नहीं देना चाहिए था। इसलिए क्रिया की प्रतिक्रिया न करें। कोई कुछ भी कह दे तो उस पर विचार करें, आवश्यक हो तो ही जवाब दें, अन्यथा चुप रहें, तो आपका जीवन सुंदर शांतिपूर्ण हो जाएगा। हमें क्या कहना है, नहीं कहना है, उस पर विचार करना चाहिए, क्योंकि मनुष्य का जीवन जो आवश्यक कार्य है वही करने में बीतना चाहिए। मूवमेंट और एक्शन कब करना है यह मनुष्य के दिमाग में होना चाहिए। अधिकतर अवस्था में मनुष्य को विश्राम में ही रहना चाहिए, न कि अपने आप को कष्ट देते हुए। कब आवश्यक हमें कार्य करना है तभी हम कार्य करें। अनावश्यक अपने शरीर को उलझाए न रखें, अपने मन को उलझाए न रखें। उसे भी विश्राम की आवश्यकता होती है। विश्राम कर लेने के बाद उसे कार्य की आवश्यकता होती है। यह चक्र चलता रहता है। आप कार्य करेंगे, थकेंगे, विश्राम करेंगे, विश्राम करके तरोताज़ा हो जाएंगे, फिर आप कार्य करेंगे। परंतु इन सब के बीच में एक संतुलन होना चाहिए। हमेशा अपने आप को, अपने मन को, अपने शरीर को उलझाए न रखें, तनाव में न रखें। उसे कुछ क्षण विश्राम दें, आवश्यक हो तो कार्य करें और इस जीवन को सुंदर बनाएं। धन्यवाद मेरे वीडियो को सुनने के लिए। इतने ध्यान से इसे लाइक करें, शेयर करें और लाल आइकन बटन को दबाकर इसे सब्सक्राइब करें। Thank you.